वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादर होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में बात करने वाला है कि क्रिकेटर बनने में आपको कौन-कौन से डॉकुमेंट्स का जोध परेगा अभी देखो बहुत बर क्या होता है कि हम बहुत अच्छा खेलते भी हैं और ट्राइल्स में बहुत च्छा परफॉर्म करते हैं लेकिन डॉकुमेंट वेरिफिकेशन के वक्त जाके हमें प्रॉब्लम हो जाता है तो यार पहले से आपको नॉलेज होना चाहिए कि हां मुझे कौन-कौन से डॉकुमेंट्स का जोध परेगा और आपके वो डॉकुमेंट्स रेडि होने सब्सक्राइब कर लो और जो लोग पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं उनके लिए बहुत तेज हो रहे हो आजकल थैंक्यू सो मच आप लोग इतना ज्यादा प्यार कर रहे हो तो आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहला जो डॉकुमेंट हमारा वह हमारा जाता है या फिर मोस्ट अब टाइम समारे कपड़े के साथ धूल जाता है ऐसे केस में लोग क्या करते हैं कि हमारे पास जो पहले से जिरॉक्स होता है उसको अम लोग लैमिनेशन कर वा लेते हैं और यूज करने लगते हैं यह जो आपका फोटो कापी किया हुआ जो अधा बनता है और वहां पर जाके अपलाई कर आपको फिर से अपना जो औरिजनल अधार काड़ है वहां से निकलवा लेना है डूसरा डॉकुमेंट हमारा वह हमारा बट यह सूब रहा हुँ अब अनतर किया दोनों बर्ण को क्रिकेट में कौन सा वर्ण हीड़ात का ज्युट पर देखा इन दोनों में यह दोनों में वि達 आम यकट को मेरा यह मेरा जो ब्लॉक में जो उख्वां के अधिकारी होते हैं वह खुद से लिख के देते हैं अपने हाथों से exact day है नाम वगेरा और वह बो सigung करते है करें और मोहर मार के वह आपको अपना साइन वार है की हमें अप कंपिटरायज़ बुद करना होगा वहाह करोगे अपना सारा information जो भी documents वहां पर चाहिए होगा वह आप वहां पर दोगे और आपका computerized birth certificate बन के आएगा उस पे भी महर लगा होगा और sign होगा लेकिन यह computerized birth certificate होता है और अभी यहीं चीज़ चल रहा है अभी आपको यहीं birth certificate एकदम important हो गया है compulsory हो गया है पहले वाला जो birth certificate था हमाला इसमें बहुत ज़्यदा corruption वगेरा हो रहा था तो इसको अभी बंद कर दिया गया अब आपको जब भी बनवाना बर्स certificate तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपको computerized birth certificate ही बनाना है और आप से हमेशा computerized birth certificate ही मांगा जाएगा गया अगर आप पहले से बनवा चुके हो birth certificate जो आपका handwritten है तो आपको क्या करना होगा कि आपको नया computerized के लिए अप्लाई करना होगा और आपका पुराना वाला birth certificate है वह वहाँ पे वह आप ले लेंगे यह जो है मेरा यह photo copy यह original नहीं है यह वहला मेरा original birth certificate है जो की computerized आप गाइस देखो तीसरा जो बहुत ज़्यादा compulsory document है आपके लिए वह है आपका study का पिछले तीन सालों का certificate जैसे मैं भी graduation में हूँ तो मेरे इसे 12 का 11 का और 10 का certificate मांगा जाएगा यह मेरा तीनों certificate है एक 12 का है एक 10 का है और एक 11 का है तो आप जिस भी class में हो अगर आप class 10 में पढ़ रहे हो तो आपको वहां पे आपका 9 का 8 का और 7 का certificate देना होगा अगर आप 11 में हो तो आपको अपना 10 का 9 का 8 का तो इसी तरह से पहले आपका तीन क्लास का certificate आपको वहां पे देना होगा आप मार्सिट दे सकते हो या फिर जो certificate होता है कुछ भी आप वहां पे लेकिन आपको प्रोवाइट करना ही पड़ेगा तो यह तीन डॉकुमेंट्स से जो आपके लिए बहुत ज़्यदा कंपलसरी है पहला अधार प्रोवाइब दूसरा बर्ज सर्टिफिकेट और तीसरा हमारा पिछले तीन सालों का स्टेडिंग सर्टिफिकेट इसके बाद अगर आपका अठरा साल हो चुका है तो आपको अपना पैन कार्ड बनवा लेना है क्रिकेट में आपसे बहुत जगह पर पैन कार्ड मांगा ज एक फॉर्म आया डिस्टिक प्लेयर्स के लिए तो उसमें पासपोर्ट मांगा गया है हाला कि वो ऑप्सिनल है आपका मने तो आप दीजिए नहीं मने तो नहीं दीजिए लेकिन पासपोर्ट आपको आगे चलके ज़रूर पड़ेगा जब आप मालनों इंटरनेस्नल लेव अगर आप जाना हो तो आपको अपने साथ रखना है शाथ ही साथ आपको अपने मम् मेंपापा का अधार का अपके लिए आपका पहला सब्सक्राइब कर दूसरा बल्स इसके अलवा पासपोर्ट और जो पैन कार्ड मैंने आपको बताए वह आपका मनों तो आप दीजे नहीं मनों तो नहीं दीजे और आपको ध्यान रखना है कि आपके मम्मी पापा का अधार कड बना हुआ है आपके पास उनका ओरिजिनल अधार कड होना चाहिए अब केस में आपसे मांगा जाएग का Otherwise आकि में लिए घीजिएगा नहीं मांगा जाए तो फिर कुई इसू नहीं है जिर्भِّ दो दिन में यह वीडियोगे बनाया मेरे सथल मैं बनाना तर वीडियो लेकिन अंधेरा हो गया और आज फिर से मैंे को सू Jest करना पदाए Alright प्रद तो अदा पार्ट कल का है आज का है आपके लिए वीडियो हैल्फूल रहोगा तो लाइक जरूर की जेगा और जितना अब आप लोग शुपर्ट कर रहे हो और सब्सक्राइब कर और चैनल को ऑर आपका ईब कमेंट होता है जो भी ओडी टो इस पर जरूरा आता हूं और आपको जो भी टॉपिक हो वह जरूर कमेंट कीजेगा नीचे अग्र आपको में इसकोई बात करना है डिस्क्रिप्शन आपको Instagram का link मिल जाएगा, वहाँ पे आप मेरे से बात भी कर सकते हो, तो ग्याइस मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए